जय हिंद, स्वागत आपका आपके अपने channel S K fire study guide में। आज हम जानेंगे riser के विषय में। riser हाई राइज बिल्डिंग में लगाए जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। riser आमतौर पर हम हाई राइज बिल्डिंगों में देखते हैं कि दीवार के साथ पाइप लगी होती है। वह पाइप नीचे से ऊपर की मंजिल तक, जैसे ये पाइप दिखाई दे रही है, ये नीचे से ऊपर की मंजिल तक जाती होगी, उसे riser कहेंगे। हर एक मंजिल पर इनके साथ एक आउटलेट लगा हुआ, जैसे ये हर एक मंजिल पर एक एक आउटलेट यहाँ पर लगा है हर एक मंजिल पर। इन riser का इस्तेमाल पानी को आग के स्थान तक भेजने के लिए किया जाता है। इसमें पहला होता है राइजिंग मैन। राइजिंग मैन इस खड़े पाइप को कहते हैं, जो ये पाइप है इसको राइजिंग मैन कहते हैं। जैसे दूसरी स्लाइड में ये वाला पाइप, इसको राइजिंग मैन कहेंगे, जो कई मंजिलों वाली ऊंची इमारतों में आग बुझाने के लिए बिल्डिंग की निचली मंजिल से प्रत्येक मंजिल से होता हुआ ऊपरी मंजिल तक सीधा जाता है। ये सामने पिक्चर में दिखाई दे रहा है, नीचे की मंजिल से ऊपर की मंजिल तक सीधा। इसमें हर एक मंजिल में एक एक आउटलेट होता है। जो ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये आउटलेट, यहाँ पर ये आउटलेट है जहाँ पर हम डिलीवरी होज पाइप के मेल कपलिंग को फंसाते हैं, वो आउटलेट है। ये फीमेल आउटलेट होता है और इसके साथ एक लैंडिंग वाल्व होता है जिससे पानी को ऑन ऑफ किया जाता है। अगर किसी मंजिल में आग लग जाए तो इसी आउटलेट के पास बॉक्स में होज पाइप, जो ये बॉक्स रखा हुआ है, इस बॉक्स के अंदर होज पाइप और ब्रांच पाइप जिसके द्वारा पानी का प्रेशर मारा जाता है, वो इस बॉक्स में रखे होते हैं। जब कोई इंसिडेंट होता है उस समय बॉक्स से निकालकर होज पाइप को आउटलेट से जोड़ते हैं। riser के होने से समय की बचत होती है। अगर किसी बिल्डिंग की ऊपरी मंजिल में आग लग गई तो हमें नीचे से ऊपर, जो ये सामने पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, नीचे से ऊपर होज पाइप को ले जाएंगे तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा, उतनी देर में आग और फैल सकती है। और राइजिंग मैन होने से ऊपर की मंजिल में अगर जाना है तो हमें सिर्फ वहाँ पर जा कर के क्या करना है, बॉक्स से होज पाइप को निकालना है और उसे riser के साथ कनेक्ट करना है और आग के पास चले जाना है और वाल खोलते ही पानी आपके पास पहुंच जाएगा, जिससे हम जल्दी से जल्दी आग पर काबू पा सकते हैं।
और riser होने से फ्रैक्शन लॉस यानी पानी का प्रेशर भी कम नहीं होगा। अगर riser नहीं होगा, जैसे ये होज पाइप बिछाए हुए हैं, हो सकता है बिल्डिंग बहुत ज़्यादा ऊंची हो और हमें नीचे से ऊपर तक जाने में कम से कम दस होज पाइप, पंद्रह होज पाइप, पाँच होज पाइप लगे, तो एक होज पाइप में दस परसेंट फ्रैक्शन लॉस हो जाता है, यानी कि पानी का प्रेशर एक होज से दूसरे होज में जाने के बाद प्रेशर कम हो जाता है। तो अगर अब हमें ज़्यादा होज पाइपों की आवश्यकता होगी, हम ज़्यादा होज पाइप वहाँ लगाएंगे तो फ्रैक्शन लॉस ज़्यादा होगा और हो सकता है आग तक हमारा पानी का प्रेशर ना पहुँच पाए। लेकिन riser होने से ऐसा नहीं होगा, हमारे को पानी का प्रेशर अच्छी मात्रा में मिलेगा। riser दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है wet riser, जिसके अंदर हमेशा पानी रहता है, और दूसरा होता है dry riser, जो हमेशा सूखा रहता है। अब इनके विषय में जानेंगे। wet riser, जैसे अभी हमने जाना, बिल्डिंग की निचली मंजिल से ऊपरी मंजिल तक एक सीधा पाइप जाता है। ये क्या है? ये बिल्डिंग है, ये पूरी क्या है? बिल्डिंग है। और ये क्या है? राइजिंग मैन। इसमें यहाँ आउटलेट है। ये बिल्डिंग के हर एक फ्लोर में इसका आउटलेट होगा। इस पाइप का कनेक्शन शहर की वाटर सप्लाई, हाइड्रेंट या कोई वाटर टैंक जैसे यहाँ पर बनाए हुए हैं, या तो इनका कनेक्शन शहर की सप्लाई से होगा, हाइड्रेंट से होगा, या वाटर टैंक बना करके इनके साथ राइजर्स का कनेक्शन कर दिया जाएगा। यह पाइप हमेशा पानी से भरा रहता है, जैसे इसके नाम से पता लगता है wet riser, तो ये हमेशा पानी से भरा रहता है। आग लगने पर इसके आउटलेट को खोलकर पानी का उपयोग कर आग को बुझा सकते हैं। इसके साथ इसमें निचली मंजिल पर इनलेट वाल्व दिया जाता है, जिससे फायर की गाड़ी से पानी लिया जा सके। जैसे ये पिक्चर में दिखाया गया है, ये फायर की गाड़ी है, ये एक इनलेट लगा होगा जहाँ पर हम होज पाइप से उसका कनेक्शन कर देंगे और riser के द्वारा पानी जहाँ तक हमारे को ज़रूरत है वहाँ तक जा सकेगा। इसके बाद आगे आता है dry riser. इसमें भी बिल्डिंग के साथ पाइप होगा, हर मंजिल पर आउटलेट होगा, लेकिन इसका कनेक्शन शहर की वाटर सप्लाई से नहीं होगा, क्योंकि यह पाइप खाली या सूखा रहता है। wet riser में क्या था, ये सब पानी से रिफिल हुआ हुआ था, यानी इसके अंदर पानी था, लेकिन dry riser में ऐसा नहीं है। dry riser में ये बिल्कुल खाली रहता है। ज़रूरत पड़ने पर नीचे की मंजिल में इनलेट होता है, जैसे ये ये फायर की गाड़ी है, ये यहाँ पर इनलेट है। जब भी ज़रूरत पड़ेगी, कोई इमरजेंसी आ जाती है, कोई घटना घट जाती है, उस समय फायर की गाड़ी आएगी और फायर की गाड़ी अपना कनेक्शन यहाँ पर इनलेट पर दे देगी। उसके बाद ये पानी जिस मंजिल में आग लगी होगी वहाँ तक ये पानी पहुँच जाएगा riser के द्वारा। इस riser में ऊपरी सिरे पर एक एयर रिलीज वाल होगा जो इस पूरे पाइप की एयर को रिलीज करेगा।
अगर इसकी एयर रिलीज ना की जाए तो हो सकता हम यहाँ से पानी का प्रेशर दें और ऊपर से एयर का प्रेशर हो और हमारा पानी अच्छी तरह ना आ पाए, इसलिए इस एयर को रिलीज़ करना बहुत ज़रूरी है। riser को खाली करने के लिए पाइप में इनलेट के नीचे, ये जो हमारा इनलेट है इसके नीचे एक ड्रेन कॉक भी लगा रहता है, जिसके द्वारा हम पूरे पाइप को जल्दी से ड्रेन कर सकते हैं। आगे इनमें डिफरेंस, ये है wet riser और ये dry riser, इनके अंदर डिफरेंस क्या है? इनमें सिर्फ इतना अंतर है कि wet riser में इनमें हमेशा पानी चार्ज रहता है, इसमें हमेशा पानी चार्ज रहेगा और dry riser मैन हमेशा खाली रहेगा। उसे आग लगने या कोई हादसा होता है तभी उसे फायर की गाड़ी द्वारा पानी से चार्ज किया जाता है। सिर्फ इनमें यही एक डिफरेंस है। आगे है down commer. Down commer किसे कहते हैं? wet riser के पाइप को जब शहर की वाटर सप्लाई की बजाय उसी बिल्डिंग की छत पर बने किसी वाटर टैंक से जोड़ दिया जाता है। जैसे ये, ये बिल्डिंग में दिखाई दे रहा है वाटर टैंक। हम शहर की वाटर सप्लाई की बजाय या नीचे कोई वाटर टैंक बनाने की बजाय या हाइड्रेंट से कनेक्शन देने की बजाय हम बिल्डिंग के ऊपर एक वाटर टैंक बना देते हैं, जिससे कोई इमरजेंसी होने पर इसके द्वारा ही riser में पानी आएगा। तो जो ये ऊपर टैंक बना होता है इसे ही down commer कहते हैं। ये दूसरी स्लाइड में दिखाई दे रहा है, ये टैंक बनाया गया है और इसके बीच में एक पंप लगाया जाता है प्रेशर देने के लिए, और उसके बाद ये राइजिंग मैन में इसका कनेक्शन कर दिया जाता है। ये थे riser जिनको लगाकर ऊंची बिल्डिंगों की आग को आसानी से बुझा सकते हैं। आशा है वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगी होगी। अगर फायर से संबंधित वीडियो देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल पर अपलोड वीडियो देखें। धन्यवाद।